अस्सलाम वालेकुम। ठंडियों का सीज़न आ गया है तो हम इस matar ki kachori को कैसे भूल सकते हैं। ठंडियों के सीज़न में मटर की कोई भी चीज़ बनाने में बहुत अच्छी लगती है, तो मैंने सोचा क्यों ना कचौरी बनाई जाए और आप लोगों के साथ शेयर की जाए। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं, matar ki kachori. यहाँ पे मैं दो कप मैदा ले रही हूँ और दो कप गेहूँ का आटा ले रही हूँ। यहाँ मैंने दोनों आटों का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो सिर्फ मैदे में भी इसे बना सकते हैं। अब मैं यहाँ पे आधा कप देसी घी ले लूँगी और एक चम्मच अजवाइन लेंगे। इसे हाथों पे इस तरीके से रख के अच्छे से मसल के इस आटे में डाल देंगे। एक चम्मच नमक का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से हाथों से मसल लिया है। जब आप हाथों से अच्छे से मसल लेंगे तब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छे से गूंद लेंगे। हम इसे कपड़े से ढक के एक साइड में रख देंगे आधे घंटे के लिए। एक कढ़ाई में वन टेबल स्पून तेल डाल के हम इसमें मटर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से सौटे कर लेंगे। अब हम एक मिक्सर जार लेंगे, इसमें थोड़ा सा हरा धनिया, हरा मिर्चा और मटर डाल देंगे। मटर अभी गर्म है, जब ये ठंडी हो जाएगी तब हम इसे बारीक पीस लेंगे। यहाँ पे मैं एक चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ, आप नमक अपने मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसे एकदम बारीक पीस लिया है। ये पीसने के बाद कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। यहाँ पे मैं मटर का मसाला तैयार कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने एक बर्तन में लिया है एक चम्मच ज़ीरा, एक चम्मच खड़ा धनिया और एक चम्मच सौंफ। इन सबको अच्छे से रोस्ट करके एक खलल में हम डाल के इसको पाउडर बना लेंगे। ये देखिए ये एकदम बारीक हो चुका है, ये इस तरीके से नज़र आएगा। हम उसी कढ़ाई में एक चम्मच तेल फिर डालेंगे। एक बड़ा प्याज काट के इसे फ्राई कर लेंगे। जब ये हल्का फ्राई हो जाएगा तो जो मसाला हमने रेडी किया था वो इसमें ऐड कर देंगे। फिर मटर का पेस्ट भी हम इसमें डाल देंगे और इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब बारी आती है कचौरी बनाने की। यहाँ पे पेस्ट अच्छा ठंडा हो गया है। हम इस तरह मटर की पेस्ट की फिलिंग करेंगे। ये देखिए मैंने थोड़ा सा मटर का पेस्ट लिया है और इस तरीके से राउंड में घुमा घुमा के मैंने इसे पैक कर दिया है। अब मैं इसे हल्के हाथों से बेल लूँगी।
अब हम इस कचौरी को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करते वक्त गैस का फ्लेम आप स्लो रखिएगा, नहीं तो आपकी कचौरी ऊपर से तो पक जाएगी, अंदर कच्ची रहेगी, इसलिए फ्लेम स्लो रखिए। ये देखिए हमारी कचौरी फूलना शुरू हो गई है और ये देखिए हमारी कचौरी बन के परफेक्ट तैयार हो गई है। अब हम इसे एक टॉवल टिश्यू पे निकाल लेंगे। ये देखिए मेरी गर्मा गर्म कचौरी बनके तैयार हो गई है। मैं जा रही हूँ इसे अपनी फैमिली को खिलाने। आप भी बनाइए, खुद खाइए, अपनी फैमिली को खिलाइए। अगर मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।